Hello friends, welcome to our channel complete study. आज इस वीडियो में हम ICS Sirsa branch के पेपर थ्री का Math Solution करने वाले हैं, जो 16 अप्रैल को हुआ था। इससे पहले जो दो पेपर हो चुके हैं उनका Solution हम ऑलरेडी कर चुके हैं, वे थे प्री के पेपर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। एक छात्र को एक दी गई संख्या को आठ बटा सत्रह से गुणा करने को कहा गया। उसने गलती से आठ बटा सत्रह से भाग दे दिया तथा वास्तविक परिणाम से 225 अधिक प्राप्त किया। दी गई संख्या क्या होगी? तो 225 अधिक प्राप्त किया। 225 अधिक प्राप्त क्यों किया? क्योंकि उसने संख्या को आठ बटा सत्रह से भाग दे दिया। संख्या मान लेते हैं x थी, तो उसे क्या कहा गया कि संख्या को आठ बटा सत्रह से गुणा करना है, लेकिन उसने क्या किया, संख्या को आठ बटा सत्रह से भाग दे दिया। सत्रह नीचे आएगा, अब वो ऊपर चला जाएगा। अब ये अधिक है, यानी कि इनका अंतर कितना है 225। अब इनका एलसीएम लेंगे तो नीचे एलसीएम आएगा सत्रह मल्टीप्लाई आठ, यहाँ पर सत्रह और सत्रह की मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ नवासी, आठ की मल्टीप्लाई करेंगे आठ से तो चौंसठ, इनका अंतर कितना आ जाएगा दो सौ पच्चीस एक्स। ये बराबर दे रखा है दो सौ पच्चीस के, तो दो सौ पच्चीस से दो सौ पच्चीस कैंसिल, एक्स कितना आ जाएगा बराबर में सत्रह गुणा आठ, यानी कि सत्रह आठ कितना होता है एक सौ छत्तीस, तो एक सौ छत्तीस वो संख्या थी। हमें क्या निकालना, दी गई संख्या ही हमें निकालनी थी, यानी कि ऑप्शन सी। अब चलते हैं थर्टी टू पर। एक वृत्त की परिधि एवं त्रिज्या का अंतर सैंतीस सेंटीमीटर है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? क्या बोला कि वृत्त की परिधि यानी कि सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, ये होता है टू पाई आर, और रेडियस, इनके बीच अंतर ये दे रखा थर्टी सेवन के बराबर, तो यहाँ से हम आर कॉमन ले सकते हैं, अंदर बचेगा टू पाई, पाई यानी कि बाईस बटा सात, और माइनस में यहाँ पर बचेगा वन, ये बराबर है थर्टी सेवन के, तो ये हो जाएगा, नीचे एलसीएम लेंगे तो चवालीस हो यहाँ पर होगा, चवालीस में से फिर सात माइनस करने की सैंतीस बचेगा, तो सैंतीस बटा सात बराबर है सैंतीस के, तो सैंतीस से सैंतीस कैंसिल, रेडियस यहाँ से आएगी सात। पूछा क्या है, वृत्त का क्षेत्रफल, ये होता है पाई आर स्क्वायर. जब रेडियस सात हो तो आपको डायरेक्ट भी याद होनी चाहिए कि क्षेत्रफल एक सौ चौवन होगा, डायरेक्ट यही नहीं याद है तो बाईस बटा सात और रेडियस सात गुणा में सात, बाईस सात एक सौ चौवन centimetre square. Question number thirty three, P Q R S एक ऐसे वृत्त का व्यास है जिसकी त्रिज्या छह सेंटीमीटर है। रेखाखंड पी क्यू क्यू आर को व्यास मानकर अर्धवृत्त खींचे गए हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जबकि पी क्यू बराबर क्यू आर बराबर आर एस है।
देखो ये जो एक हमें सर्कल दिखाई दे रहा है बड़ा, इसकी त्रिज्या कितनी है, छः सेंटीमीटर, तो इसका व्यास कितना हो जाएगा, डायमीटर बारह सेंटीमीटर। और ये डायमीटर ही क्या है, यहाँ पर देखो पहले तो है ये P, यहाँ पर पॉइंट है Q और ये है R, यहाँ पर है S। तो इस पी एस की लंबाई कितनी हो जाएगी, बारह सेंटीमीटर, क्योंकि इस सर्कल का पी एस ही तो डायमीटर है। अब यहाँ पर पी क्यू बराबर है क्यू आर के और आर एस के, तो इनकी लंबाई कितनी हो जाएगी, पी पी क्यू कितना हो जाएगा यहाँ पर चार, क्यू आर कितना हो जाएगा चार और आर एस यहाँ पर कितना हो जाएगा चार, क्योंकि इनकी सभी की ratio one ratio one ratio one है। ऐसे समझ नहीं आए तो रेशियो मान के निकाल लेना, तीन रेशियो बराबर बारह के, एक रेशियो बराबर चार के। अब इस हमें शेडेड एरिया निकालना है, जो शेडेड पोर्शन दिखाई दे रहा है इसका एरिया हमें यहाँ से निकालना है। कैसे निकालेंगे, देखिए एक अलग से सर्कल बना के देखते हैं। ये एक सर्कल हो जाएगा, ये हो जाएगा इसका डायमीटर, यहाँ पर पॉइंट है कोई P, ये हो जाएगा P और यहाँ पर है Q, यहाँ पर पॉइंट है R और यहाँ पर ये हो जाएगा S। तो सबसे पहले हमें क्या सोल्व करना पड़ेगा, जो यहाँ पर ये हाफ सर्कल है इसका एरिया हमें निकालना पड़ेगा। जो ये हाफ सर्कल है इसका एरिया हमें निकालना है। तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, छः सेंटीमीटर। इसका एरिया हो जाएगा यहाँ पर pi R one square, R one से डिनोट कर लेते हैं और डिवाइड में टू, क्योंकि ये हाफ सर्कल है। और आर वन कितना हो जाएगा, आर वन यहाँ पर ये रेडियस हो जाएगी जो सर्कल बनाया है, देखो पी एस था बारह तो इसकी रेडियस छः सेंटीमीटर। अब इसमें से हमें क्या माइनस करना पड़ेगा, जो क्यू एस तक है इसको अलग से डिनोट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो क्यू से लेकर एस तक हमें ये जाना है, अलग कलर है इसमें अगर रखें, देखो ये एरिया हमें यहाँ से माइनस करना पड़ेगा। तो इसको हमें क्या लिखना पड़ेगा, माइनस पाई are to का स्क्वायर डिवाइड में टू, क्योंकि ये भी एक हाफ सर्कल हो जाएगा और इसकी रेडियस को हमने are to से डिनोट कर लिया है। Are to यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये पूरी लंबाई थी आठ सेंटीमीटर की, यानी कि इसका डायमीटर आठ सेंटीमीटर है, तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, चार सेंटीमीटर की। अब इसको माइनस करने से फिर ये दिखाई देगा हमें ऐसा। अब हमें क्या करना है, इसमें ये सर्कल और ऐड करना पड़ेगा इसका एरिया। इस फिगर से देखते जाना कैसा फिगर हमें बनाना है। तो इसको जब हम ऐड करेंगे तो ये हमें दिखाई देगा फिर कुछ इस तरह से, और यही हमें निकालना था यहाँ पर। तो ये भी एक हाफ सर्कल हो जाएगा, इसका एरिया हम इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा, क्या हो गया भाई, देखिए प्लस में पाई, इसको डिनोट कर लेते हैं रेडियस को आर थ्री से, इसका स्क्वायर डिवाइड में टू। तो यहाँ पर आर थ्री कितना हो जाएगा, जो ये पी क्यू की लंबाई थी ये थी चार सेंटीमीटर की, यानी कि ये तो डायमीटर है इस सर्कल का, हमें निकालनी है रेडियस, तो कितना हो जाएगा दो सेंटीमीटर। अब यहाँ पर इसको वैल्यू को पुट कर सकते हैं, यहाँ से पाई बाई टू कॉमन ले सकते हैं, तो पाई बाई टू कॉमन यहाँ पर होगा आर वन का स्क्वायर कितना है ये छः का स्क्वायर यानी कि छत्तीस, माइनस में are to का स्क्वायर यानी कि चार का स्क्वायर सोलह, प्लस में यहाँ पर आर थ्री है दो, दो का स्क्वायर चार, तो ये कितना हो जाएगा छत्तीस में चार ऐड करेंगे चालीस, चालीस में से सोलह माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, ये हो जाएगा चौबीस बटा दो यानी कि पाई हो जाएगा बाईस बटा सात गुणा में बारह, तो बारह गुणा दो चौबीस, बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस डिवाइड में सात, तो सात या इक्कीस बचेगा पाँच, ये सात है, सात या इक्कीस पाँच बचेगा, सातों सातों उनचास, फिर बचेगा कितना पाँच, फिर पॉइंट लगेगा पचास होगा, फिर सातों सातों उनचास एक बचेगा, फिर ये एक पर जाएगा, यानी कि thirty seven point seven one centimetre square इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। बिल्कुल बेसिक से समझा दिया है, इससे बेसिक मैं और नहीं समझा पाऊंगा। अब चलते हैं थर्टी फोर पर। के के किस मान के लिए, यहाँ पर ये दो इक्वेशन हमें दे रखी हैं, three x square plus four k x plus में two is equal to zero. Second equation है यहाँ पर two x square plus three x minus two is equal to zero, और यहाँ पर इसके जो रूट हैं वो कॉमन है दोनों इक्वेशन में। तो हम क्या करते हैं, रूट को मान लेते हैं यहाँ पर अल्फा, कुछ भी मान सकते हैं, अल्फा हमने यहाँ पर मान लिया है। तो यहाँ पर जब हम x की जगह अल्फा रखेंगे तो इक्वेशन हो जाएंगी हमारी थ्री अल्फा स्क्वायर प्लस में फोर के अल्फा प्लस में टू बराबर जीरो। सेकंड इक्वेशन यहाँ पर होगी टू अल्फा स्क्वायर प्लस में थ्री अल्फा माइनस में टू। अब देखो यहाँ पर दोनों इक्वेशन में जो रूट है वो बराबर है, कॉमन है। अब पहले इक्वेशन को तो हम सोल्व कर नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर k की वैल्यू दे रखी है, लेकिन सेकंड इक्वेशन से हम अल्फा की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें सोल्व करनी आती है। यहाँ पर कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करें तो माइनस का चार आना चाहिए और जोड़ें तो तीन आना चाहिए। डायरेक्ट मैंने इसको बता रखा है। देखो प्लस का तीन है यहाँ पर, यानी कि जो बी की वैल्यू हो प्लस की है, तो जो हमारा छोटा रूट होगा वो प्लस का होगा। तो यहाँ से वैल्यू कितनी बनेगी, एक और चार बनेगा।
तो छोटा फैक्टर, छोटा जो रूट होगा वो प्लस का यानी कि वन और डिवाइड में टू, डिवाइड करते हैं ए से, ए है यहाँ पर टू। दूसरा रूट हो जाएगा हमारा माइनस का चार और डिवाइड में दो। ऐसे समझ नहीं आते तो क्या करेंगे, बिल्कुल बेसिक से देख लेते हैं। Two alpha square plus four x, four alpha मानना पड़ेगा और माइनस में अल्फा, माइनस में two is equal to zero. यहाँ से तो समझ आ गया होगा। अब अब यहाँ से क्या करेंगे, टू अल्फा कॉमन लेंगे, टू अल्फा कॉमन लिया तो यहाँ पर बचा अल्फा और यहाँ पर बचा कितना, प्लस का टू। यहाँ से माइनस वन कॉमन लेंगे तो अल्फा प्लस टू बचेगा बराबर में जीरो। अब यहाँ से अल्फा प्लस टू कॉमन लेंगे तो बचेगा फिर टू अल्फा माइनस में वन बराबर जीरो। तो एक बार अल्फा प्लस टू को जीरो के बराबर रखेंगे तो यहाँ से अल्फा कितना आएगा, माइनस टू, और यहाँ से इसको बराबर रखेंगे तो अल्फा यहाँ से कितना आएगा, वन बाई टू, और यही हमने यहाँ से निकाले भी थे, देखो वन बाई टू और इसको सोल्व करेंगे तो माइनस का टू आएगा। तो ये दो रूट की जो वैल्यू है वो हो जाएंगी हमारी अल्फा की, अल्फा की ये दो वैल्यू है। अब इनका हमें क्या करना है, इनको पहले इक्वेशन में रखेंगे। जब अल्फा बराबर माइनस वन बाई टू रखें पहले इक्वेशन में तो ये क्या होगा, थ्री अल्फा कितना रखना है, वन बाई टू, यानी कि वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो वन बाई फोर प्लस में फोर के अल्फा कितना रखना है, वन बाई टू प्लस में टू बराबर में जीरो। तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर प्लस में टू के प्लस में टू बराबर जीरो। तो थ्री बाई फोर और टू को ऐड करेंगे तो ये होगा चार दूनी आठ और तीन ग्यारह बटा चार। इसको लेके जाएंगे राइट साइड तो माइनस ग्यारह बटा चार बराबर है ये टू के के। तो के की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, माइनस ग्यारह बटा चार, दो आएगा डिवाइड में, यानी कि माइनस ग्यारह बटा आठ, ये आई है के की वैल्यू यहाँ से। फिर हम रखेंगे अल्फा की जगह माइनस टू, क्योंकि ये दो वैल्यू आई थी यहाँ से, तो ये पहले इक्वेशन में ही रखना है, यानी कि थ्री अल्फा का स्क्वायर तो माइनस टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, और यहाँ पर फोर के अल्फा की जगह क्या रखना, माइनस का टू, तो ये हो जाएगा माइनस और मल्टीप्लाई में टू प्लस में टू बराबर जीरो। तो तीन चौके बारह, यहाँ से माइनस का आठ के प्लस में टू बराबर जीरो, तो बारह और दो चौदह, इसको लेके जाएंगे राइट साइड में तो माइनस का फोर्टीन हो जाएगा, यहाँ पर माइनस एट के, के हो जाएगा माइनस से माइनस तो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि फोर्टीन बाई एट, टू से करेंगे कैंसिल तो ये होगा सात बटा चार। ये के की दो वैल्यू आई है, देख लो किस ऑप्शन में है, माइनस ग्यारह बटा आठ और सात बटा चार, यानी कि ऑप्शन सी आया है यहाँ से। तो बिल्कुल बेसिक से इसको समझा दिया है, यहाँ से आपको इतना नहीं सोल्व करना था, ये रूट निकालने डायरेक्ट सीखा करो। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पर। यदि sine theta is equal to इक्कीस बटा उनतीस, तो हमें क्या बताना कि tan theta minus sec theta. एक फॉर्मूला पता होगा आपको, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, हिंदी में इसको लिखते हैं लाल बटा कक्का।
अब यहाँ पर हमें क्या दे रखा है, साइन थीटा, साइन थीटा दे रखा है हमें twenty one by twenty nine, और यहाँ पर साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ पर बेस कितना हो जाएगा, एक ट्रिपलेट याद होनी चाहिए, बीस इक्कीस उनतीस होती है, तो बेस होगा यहाँ से बीस। अगर ट्रिपलेट याद नहीं है तो पाइथागोरस थ्योरम लगा के आप इसको सोल्व कर सकते हो। पूछा क्या है, टेन थीटा, टेन थीटा के लिए वैल्यू होती है ये, ये होता है साइन थीटा और ये होता है कोस थीटा। तो टेन थीटा कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, यानी कि 21 है परपेंडिकुलर, बेस है यहाँ पर 20, ये हो जाएगी टेन थीटा की value minus sec theta, sec theta हो जाएगा कोस थीटा का अपोजिट यानी कि एच बाई बी, तो हाइपोटेन्यूज है 29 डिवाइड में बेस, बेस कितना है 20, तो इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा माइनस का आठ बटा बीस, चार से कैंसिल करेंगे तो माइनस दो बटा पाँच, ऑप्शन ए। अब चलते हैं थर्टी सिक्स पर। एक टंकी में दो पाइप लगे हुए हैं, एक पाइप इसको आठ घंटे में पानी से भर सकता है तथा दूसरा इसे पाँच घंटे में खाली कर सकता है। यदि टंकी का तीन बटा चार भाग पानी से भरा हो और दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाएं तो टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी। दो पाइप हमें दे रखे हैं, मान लेते हैं ए पाइप है ये, ये क्या करता है टंकी को आठ घंटे में भर देता है और बी पाइप है वो पाँच घंटे में खाली कर देता है, तो माइनस से डिनोट कर लेते हैं, खाली करने वाला पाइप है ये। इनका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा चालीस, ये होती है हमारी कैपेसिटी, कैपेसिटी को लिख लेते हैं लीटर में, ये है टाइम। यहाँ पर हमें निकालनी है एफिशिएंसी, एफिशिएंसी हो जाएगी कैपेसिटी अपॉन में टाइम, यानी कि ए की एफिशिएंसी हो जाएगी चालीस बटा आठ यानी कि पाँच, बी की एफिशिएंसी हो जाएगी चालीस बटा पाँच यानी कि आठ। अब ये होगी माइनस में क्योंकि खाली करने वाला है। दोनों की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी माइनस तीन। इसका मतलब क्या है कि एक घंटे में तीन लीटर खाली करते हैं, जब इन दोनों को खोल लेंगे तो एक घंटे में तीन लीटर पानी ये खाली कर देंगे। हमें क्या बोला है कि टंकी का तीन बटा चार भाग पानी से भरा हुआ है, पूरी टंकी नहीं भरी हुई है, पूरी टंकी भरी होती तो चालीस लीटर होती, तो पूरी टंकी का तीन बटा चार भाग इतना लीटर पानी है टंकी में, इसको खाली करना है। एक घंटे में तीन लीटर खाली करता है तो इतना लीटर कितने घंटे में खाली करेगा, तीन से डिवाइड करना पड़ेगा, तीन से तीन कैंसिल, चार से चालीस को कैंसिल करेंगे दस। अब ये दस क्या है, ये दस घंटे हैं, तो दस घंटे में टंकी खाली हो जाएगी, ऑप्शन डी। अब चलते हैं थर्टी सेवन पर। एक पीतल के गोले का व्यास अठारह सेंटीमीटर है। गोले को पिघलाकर एक समान मोटाई की तार में बदल दिया जाता है। तार की लंबाई 108 सेंटीमीटर, तो इसका व्यास ज्ञात करें। जब भी हम एक सॉलिड को पिघलाकर दूसरा सॉलिड की शेप देते हैं तो वहाँ पर वॉल्यूम बराबर रखते हैं। तो हमें क्या करना है कि गोले को पिघलाकर एक मोटाई की तार में कन्वर्ट करना है। अब तार किसके फॉर्म में होता है? ये सिलेंडर के शेप में होता है, यानी कि बेलन की शेप में। तो गोले का व्यास कितना हो जाता है? Four by three pi r cube. और सिलेंडर का वॉल्यूम हो जाएगा pi r square h. Capital R से मैंने डिनोट कर लिया है गोले का रेडियस, और स्मॉल are से डिनोट की है जो सिलेंडर की रेडियस है वो। तो फोर बाई थ्री ये बराबर है तो पाई तो पाई कैंसिल हो जाएगी। और इसकी रेडियस कितनी थी? व्यास है 18 सेंटीमीटर, तो रेडियस 9 सेंटीमीटर, यानी कि 9 मल्टीप्लाई 9 मल्टीप्लाई 9 बराबर में रेडियस का स्क्वायर। इसके रेडियस हमें नहीं पता, तो रेडियस तो हमें ऐसे निकालनी होगी are to multiply में एच यानी कि हाइट, हाइट हमें दे रखी है 108, तो 9 से कैंसिल करेंगे, 9 एक कम 9, 9 दूनी 18, 3 से कैंसिल करेंगे, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह से बारह कैंसिल। Are square बराबर है 9 के, तो आर बराबर होगा 3 के। निकालना क्या था? व्यास यानी कि डायमीटर, तो डायमीटर क्या हो जाएगा? रेडियस का दुगुना यानी कि 6 सेंटीमीटर, ऑप्शन सी। अब चलते हैं 38 पर। 42 लड़कों की एक कक्षा में से 10 वर्ष की आयु का एक लड़का चला जाता है और उसके स्थान पर एक नए लड़के को प्रवेश दिया जाता है। इस परिवर्तन के कारण उस कक्षा में लड़कों की औसत आयु 2 महीने बाद बढ़ जाए तो नए लड़के की आयु ज्ञात कीजिए। देखो डायरेक्ट करना हो तो कैसे करेंगे, 2 महीने एवरेज बढ़ जाती है, हमें इसको कन्वर्ट करना हो ईयर में, तो 2 ये तो महीने हैं, डिवाइड करना पड़ेगा 12 से, यानी कि एक बटा छः वर्ष जो एवरेज एज है वो बढ़ जाती है। अब ये है एवरेज, यानी कि एक बटा छः, बयालीस लड़कों की एवरेज एज बढ़ जाती है। हमें निकालना है एज में, ये है एवरेज, तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 42 से, यानी कि 7 वर्ष, 7 वर्ष आयु बढ़ जाती है। एक बटा छः तो एवरेज है और वर्ष में 7 वर्ष बढ़ जाती है। अब ये बढ़ गई, इसका मतलब क्या है कि जो नया लड़का आया है उसकी आयु 7 वर्ष अधिक है जाने वाले से, तो जो गया था उसकी आयु है 10 वर्ष, तो आया उसकी आयु कितनी हो जाएगी? 7 वर्ष अधिक, यानी कि 17 वर्ष। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। इतना सा सोल्व करना था। अगर बेसिक से देखना हो तो कैसे करेंगे वो देख लीजिए। 42 लड़कों की एवरेज एज हम मान लेते हैं कि इनकी एवरेज एज थी एक्स वर्ष, तो इनका सम कितना हो जाएगा? ये तो एवरेज है, तो एवरेज हो जाएगा एवरेज मल्टीप्लाई में नंबर ऑफ वैल्यूज, ये होता है सम के बराबर, यानी कि बयालीस एक्स इनका सम हो जाएगा एज का सभी का। इसमें से 10 वर्ष का जो लड़का था वो चला गया तो माइनस दस कर देंगे, उसकी जगह पे एक नया लड़का आया, उसकी आयु मान लेते हैं वाई थी। अब ये टोटल एज हो जाएगी 42 लड़कों की, हमें निकालनी है एवरेज, तो डिवाइड करना पड़ेगा जितने लड़के थे, तो 42 लड़के ही हैं ये, ये हो जाएगी नई एवरेज, और ये नई एवरेज कितनी हो जाएगी, जो पहले एवरेज थी एक्स वो बढ़ जाएगी, कितनी बढ़ जाएगी, 2 महीने बढ़ जाती है, तो इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा साल में, दो बटा बारह, यानी कि एक बटा छः एवरेज बढ़ जाती है, पहले थी एक्स अब एक बटा छः बढ़ जाएगी, तो प्लस एक बटा छः कर देते हैं, इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगी, यहाँ से सोल्व करेंगे तो छः एक्स प्लस में वन, डिवाइड में छः बराबर है ये बयालीस एक्स माइनस दस प्लस में वाई डिवाइड में बयालीस। छः से कैंसिल करेंगे, छः सात बयालीस, सात की मल्टीप्लाई इस साइड करेंगे तो ये बचेगा बयालीस एक्स माइनस दस प्लस में वाई बराबर में सात की मल्टीप्लाई करेंगे तो सात छः के बयालीस एक्स प्लस में सात, तो बयालीस एक्स से बयालीस एक्स कैंसिल, दस माइनस का है राइट साइड जाएगा तो प्लस का, यानी कि वाई बराबर हो जाएगा सत्रह। और ये आयु किसकी मानी थी हमने, जो नया लड़का आया था उसकी, यानी कि ऑप्शन सी। अब चलते हैं थर्टी नाइन पर। X minus one by x is equal to seven, then find x square minus one by x square. तो हमें दे रखा कि x minus one by x ये बराबर दे रखा है सात के, तो माइनस से माइनस की वैल्यू हम नहीं निकाल सकते, तो हम माइनस से माइनस की वैल्यू नहीं निकाल सकते, हम निकाल सकते हैं x square plus one by x square, ये वैल्यू हम निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अगर आपको दे रखा हो ए माइनस बी या फिर दे रखा हो ए प्लस बी, तो आप वहां से a square plus b square ही निकाल सकते हो, direct a square minus b square नहीं निकाल सकते, क्योंकि दोनों आइडेंटिटी में a square plus b square आता है। तो यहाँ से आप निकाल सकते हो x square plus one by x square, ये कितना हो जाएगा, सात का स्क्वायर उनचास, उनचास में दो ऐड करना यानी कि फिफ्टी वन हो जाएगा ये। अब इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं x square minus one by x square में। जब पावर बराबर हो, सिर्फ साइन चेंज हो रखा हो, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो यहाँ पर देख लेते हैं, x square plus one by x square. अगर ये हमें p दे रखा है और हमें निकालना x square minus one by x square, तो ये क्या हो जाएगा, रूट के अंदर पी स्क्वायर माइनस वाली वैल्यू निकालनी है तो माइनस का फोर। अगर ऐसे दे रखा होता x square minus one by x square बराबर पी और हमें निकालना होता x square plus one by x square, तो ये क्या होता है, पी स्क्वायर प्लस की वैल्यू निकालनी है तो प्लस का और फिर चार। जब जो पावर हो सेम दे रखी हो, सिर्फ साइन चेंज हो, तब ये फॉर्मूला लगता है। ये सब सिखा रखा है, अलजेब्रा की क्लास ले रखी है, उसमें ये सारे कंसेप्ट सिखा रखे हैं। तो यहाँ से हमें x square minus one by x square निकालना है, तो क्या हो जाएगा पी स्क्वायर, पी कितना है यहाँ पर इक्यावन, तो इक्यावन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसकी ट्रिक भी बता रखी है, पचास से एक ज़्यादा है तो पच्चीस में एक ऐड करेंगे छब्बीस, और एक ऐड किया तो एक का स्क्वायर यानी कि जीरो वन, प्लस में माइनस में आएगा क्योंकि माइनस की वैल्यू निकाल रहे हैं, तो माइनस में फोर हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा रूट छब्बीस सौ सतानवे। अब यहाँ से देखिए ऑप्शन की तरफ देखिए, अगर यहाँ पर पाँच दे रखा है यानी कि अंदर ये पच्चीस होगा, तो यहाँ पर देखो क्या ये पच्चीस का मल्टीपल दिखाई दे रहा है। लास्ट में पच्चीस के लिए हम क्या चेक करते हैं, पच्चीस, पचास, पिचहत्तर या डबल जीरो, तो इनमें से कुछ भी वैल्यू नहीं, यानी कि बी तो आंसर नहीं हो सकता। अब यहाँ पर क्या दे रखा है चौदह, यानी कि ये दो गुणा सात है, तो दो को अंदर लेके जाएंगे तो चार, तो क्या आपको ये चार का मल्टीपल दिखाई दे रहा नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। अब यहाँ पर दोनों जगह सात है बाहर, तो अंदर क्या होगा, ये उनचास का मल्टीपल होना चाहिए। सात से कैंसिल करके देखेंगे तो सात तिया इक्कीस, पाँच बचेगा, सातों आठों छप्पन, कितना बचेगा तीन, सॉरी पच्चीस होगा, ये माइनस में गड़बड़ करती भाई, पच्चीस सौ सतानवे होना चाहिए, छब्बीस सौ एक तो था, इसमें चार माइनस करेंगे तो इतना कैसे बचेगा, तो ये होगा पच्चीस सौ सतानवे। तो इसको चेक करेंगे सात से डिवाइड करके, तो सात या इक्कीस बचेगा, सा-, चार सातों सातों उनचास, सात एकम सात, इसको फिर सात से डिवाइड करेंगे तो सात पंजे पैंतीस, दो सात या इक्कीस, तो दो बार सात है, इसमें से एक सात बाहर निकल कर आएगा, तो ये होगा सात और अंदर बचेगा तिरपन, तो सात रूट तिरपन इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। अब चलते हैं फोर्टी पर। किसी वस्तु को एक सौ उन्नीस रुपये में बेचने से होने वाले प्रतिशत लाभ का संख्यात्मक मान क्रय मूल्य के बराबर है, उस वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। क्या बोला गया है कि एक सौ उन्नीस रुपये में बेचने से, इसका मतलब ये है इसका सेलिंग प्राइस, तो एस पी कितना है एक सौ उन्नीस, हम मान लेते हैं कॉस्ट प्राइस है एक्स, तो आपको यहाँ से पता होना चाहिए परसेंटेज प्रॉफिट निकालने का फॉर्मूला। तो ये होता है प्रॉफिट कब होगा, जब एस पी ज़्यादा हो सी पी कम हो, तो इनका अंतर डिवाइड में प्रॉफिट और लॉस हमेशा सीपी पर निकलते हैं, तो नीचे सीपी आएगा और मल्टीप्लाई में हंड्रेड, ये होता है परसेंटेज प्रॉफिट का फॉर्मूला। तो एसपी तो हमारे पास है एक सौ उन्नीस, तो प्रॉफिट कितना होगा एक सौ उन्नीस माइनस एक्स डिवाइड में एक्स मल्टीप्लाई में हंड्रेड, अब ये इतना प्रॉफिट होगा। और इसने बोला कि प्रतिशत लाभ का संख्यात्मक मान क्रय मूल्य के बराबर है, तो ये किसके बराबर है, क्रय मूल्य के। क्रय मूल्य कितना था एक्स, इसके बराबर हो जाएगा। यहाँ से एक्स को इस साइड लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई यानी कि एक्स स्क्वायर हो जाएगा, सौ के मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ग्यारह हज़ार नौ सौ माइनस में हंड्रेड एक्स। अब इन दोनों वैल्यू को राइट साइड लेके जाएंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस में हंड्रेड एक्स माइनस में ग्यारह हज़ार नौ सौ बराबर जीरो। अब यहाँ से हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करना पड़ेगा। डायरेक्ट सोल्व करें तो कैसे करेंगे, देखिए अगर हम इनको मल्टीप्लाई करें तो ग्यारह हज़ार नौ सौ आना चाहिए, जोड़े तो सौ आना चाहिए, वो माइनस का आना चाहिए प्लस का। इसका मतलब डायरेक्ट सोल्व कर रहे हैं तो जो हमारा छोटा रूट होगा, फैक्टर की बात नहीं कर मैं रूट की बात करूँगा, अगर रूट जो छोटा होगा वो हमारा प्लस का होगा और बड़ा रूट माइनस का होगा। तो हमें पता है कि सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस होता है, यानी कि एक सौ सत्तर और ये हो जाएगा सत्तर, दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्यारह हज़ार नौ सौ आएगा और दोनों को ऐड करेंगे तो हंड्रेड आएगा, क्योंकि ये लेंगे अगर हम फैक्टर निकालेंगे तो इसको लेंगे प्लस में, इसको लेंगे माइनस में। अब रूट कितना हो जाएगा डायरेक्ट, जो छोटा रूट है सत्तर है छोटी वैल्यू, तो ये होगा प्लस का, तो सत्तर और बड़ी वैल्यू माइनस की, यानी कि एक सौ सत्तर होगा। बिल्कुल बेसिक से करके देखना, पीछे एक सवाल आया था उसमें मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन सोल्व करके दिखाई थी, बेसिक से करना चाहते हो वैसे कर सकते हो। डायरेक्ट हो जाएगा ये सत्तर, ये हो जाएगी एक्स की वैल्यू, क्योंकि ये प्लस का ये माइनस का, तो माइनस का क्रय मूल्य तो होगा नहीं, प्लस का ही होगा, यानी कि सत्तर रुपये इसका आंसर होगा। अब चलते हैं फोर्टी वन पर। रूट फाइव की वैल्यू हमें दे रखी है टू पॉइंट टू फोर।
इसको डायरेक्ट पुट कर लेते हैं, थ्री मल्टीप्लाई में टू पॉइंट टू फोर डिवाइड में टू रूट फाइव, तो टू की मल्टीप्लाई करनी इससे यानी कि चौबीस दूनी अड़तालीस और दो दूनी चार, इतना हो जाएगा। माइनस में जीरो पॉइंट फोर एट, तो अंदर सॉरी ऊपर बचेगा थ्री मल्टीप्लाई में टू पॉइंट टू फोर और नीचे इसको माइनस करेंगे तो पॉइंट फोर्टी एट से ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा फोर। इस पॉइंट को हटाएंगे तो नीचे आएगा सौ, चार से कैंसिल कर लेते हैं, चार पाँच बीस, दो चार छः के चौबीस, तीन छः के अठारह, तीन पाँच पंद्रह और एक सोलह, नीचे सौ है तो पॉइंट यहाँ पर लग जाएगा, यानी कि one point six eight option B. अब चलते हैं फोर्टी टू पर। एक फैक्ट्री में कुछ मजदूर काम करते हैं तथा उनकी मजदूरी निश्चित है। यदि मजदूरों की संख्या बीस प्रतिशत से बढ़ जाए तथा प्रति व्यक्ति मजदूरी बारह प्रतिशत से घट जाए तो सभी मजदूरों की कुल मजदूरी में पूर्व मजदूरी की तुलना में क्या परिवर्तन आएगा। यहाँ पर एक काम कर लेते हैं, मान लेते हैं नंबर ऑफ वर्कर्स यानी कि मजदूरों की संख्या। इसके बारे में हमें बोला कि 20 प्रतिशत से बढ़ जाती इनकी संख्या, 20 प्रतिशत होता एक बटा पाँच, अगर पहले इनकी संख्या पाँच थी तो अब एक बढ़कर ये हो जाएगी छः। उसके बाद बोला है कि प्रति व्यक्ति मजदूरी यानी कि वेजेज पर वर्कर, इसमें क्या फर्क पड़ता है, बारह प्रतिशत से घट जाती है। अगर पहले सौ रुपये मजदूरी थी एक मजदूर की तो अब बारह घटकर ये हो जाएगी अट्ठासी। यहाँ पर लिखेंगे टोटल वेज, टोटल मजदूरी कितनी हो जाएगी, ये है एक मजदूर की मजदूरी सौ रुपये, मजदूर है पाँच, तो टोटल मजदूरी पाँच सौ। यहाँ पर टोटल मजदूरी छः आठ अड़तालीस, चार अड़तालीस और चार बावन, तो क्या फर्क पड़ेगा, मजदूरी अट्ठाईस बढ़ जाएगी। परसेंटेज में निकालेंगे तो अट्ठाईस बढ़ जाएगी, किसके रिस्पेक्ट में, पाँच सौ के रिस्पेक्ट में, मल्टीप्लाई में सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच से कैंसिल करेंगे तो ये होगा पाँच पाँच पच्चीस, तीन पॉइंट लगकर पाँच छः के तीस, पाँच पॉइंट छः परसेंट ऑप्शन बी। अब चलते हैं फोर्टी थ्री पर। चार हजार रुपये को दो भागों में साधारण ब्याज पर उधार दिया गया। यदि एक भाग पर ब्याज की दर आठ परसेंट वार्षिक हो तथा दूसरे भाग पर यह दर दस परसेंट वार्षिक हो तो कुल वार्षिक ब्याज तीन सौ बावन रुपये मिले तो आठ परसेंट वार्षिक दर पर कितना धन दिया गया। चार हजार को दो भागों में उधार दिया है तो ये हो जाएगा पहला भाग, ये हो जाएगा दूसरा भाग। हम इसको कर लेते हैं एलिगेशन से, तो पहले भाग को आठ परसेंट की रेट से, दूसरे भाग को दस परसेंट की रेट से, बीच में हम लिखेंगे टोटल। यहाँ पर क्या बोला कि वार्षिक ब्याज तीन सौ बावन रुपये मिलता है। अब ये है रुपये में और हम एलिगेशन लगा रहे परसेंटेज में, तो क्या काम करना पड़ेगा, इसको भी हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तब बीच में लिखना पड़ेगा। तो तीन सौ बावन देख लेते हैं कि तीन सौ बावन चार हज़ार का कितने प्रतिशत है। तो मल्टीप्लाई में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, आठ से कैंसिल हो जाएगा, आठ पाँच चालीस, और ये होगा फिर आठ चौके बत्तीस, तीन आठ चौके बत्तीस, चवालीस बटा पाँच होगा, चवालीस बटा पाँच। अब इसको हम फ्रैक्शन में नहीं रखना चाहते तो एक काम कर लेते हैं, तीनों को पाँच से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये तो पाँच से पाँच कैंसिल, और ये हो जाएगा आठ पाँच चालीस, और ये हो जाएगा पचास, और बीच में बचेगा चवालीस। अब एलिगेशन लगा लेते हैं, ज़्यादा में से कम को माइनस करेंगे तो चार पचास में चवालीस माइनस करेंगे तो छः, रेशो निकालेंगे तो दो से कैंसिल करके तीन रेशियो दो। अब ये टोटल हो जाएगा कितना है ये पाँच, तो पाँच रेशियो किसके बराबर है, चार हज़ार के। पूछा क्या है, आठ परसेंट वार्षिक दर पर कितना धन उधार दिया गया था, तो आठ परसेंट ये पहला भाग, पहले भाग की रेशियो है तीन, तो तीन की वैल्यू हमें निकालनी है। सिमेट्री लगाएं तो ये इसका आठ सौ मल्टीपल है, तो तीन का भी आठ सौ मल्टीपल तीन आठ चौबीस सौ रुपये होगा, ऑप्शन सी। अब चलते हैं फोर्टी फोर पर, निम्न में से कौन सा सबसे छोटा है। तो बेसिक इसका मैंने बता ही रखा है, एक्सपोनेंट वाला जब चैप्टर करा था उसमें इसको सिखाया भी था। डायरेक्ट देखना हो तो क्या करेंगे, करनी देखो यहाँ पर, यहाँ पर करनी कितनी हो जाएगी दो, और यहाँ पर भी दो, तो क्या करेंगे करनी का जो है एलसीएम लेंगे, तो दो तीन दो तीन का एलसीएम कितना हो जाएगा छः। अब क्या करना है, यहाँ पर वैल्यू थी थ्री, करनी से एलसीएम को डिवाइड करके देखेंगे तो छः से सॉरी छः को जब दो से डिवाइड करेंगे तो बचेगा तीन, यानी कि तीन की पावर हो जाएगी तीन। सेकंड वैल्यू थी दो, करनी थी तीन, छः को तीन से डिवाइड करेंगे तो बचेगा दो, तो दो की पावर दो, ऐसे ही दो की पावर यहाँ से बचेगी तीन। करनी को डिवाइड करके रहना, देखते रहना, चार की पावर होगी दो, इनमें चेक कर लो कौन सा छोटा है, तो तीन की पावर तीन सत्ताईस, दो की पावर दो चार, दो की पावर तीन आठ, चार की पावर दो सोलह, कौन छोटा है चार, यानी कि दो की पावर दो। ये था रूट दो और करनी तीन थी, cube root of two, option C. अब चलते हैं फोर्टी फाइव पर। नीचे दिए गए चित्र में डी ई पैरेलल है बी सी के, यानी कि ये पैरेलल है इसके, और यदि ए डी 2.5 सेंटीमीटर है तो इसकी लंबाई कितनी दे रखी है 2.5 सेंटीमीटर, और डी बी की लंबाई कितनी है 3 सेंटीमीटर, और ए की लंबाई कितनी है 3.75। हमें निकालना ए सी की वैल्यू, तो बिल्कुल इजी है, ये होती है थेल्स थ्योरम। थेल्स थ्योरम क्या कहती है, ए डी डिवाइड में डी बी बराबर होगा ए ई डिवाइड में ए सी। तो ए डी की वैल्यू कितनी है 2.5, डिवाइड में डी बी है 3, बराबर में ए ई है 3.75, डिवाइड में ए सी की वैल्यू हमें निकालनी है। यहाँ से अगर पॉइंट हटाएं तो नीचे आएगा 10, यहाँ से अगर पॉइंट हटाएं तो नीचे आएगा 100। इसको कैंसिल कर लेते हैं, 25 से कैंसिल करेंगे तो 15 पर जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच से कैंसिल करेंगे पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, तो ई सी आएगा इस साइड और ये हो जाएगा तीन तीन नौ बटा दो, कितना हो जाएगा चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ऑप्शन सी। अब चलते हैं फोर्टी सिक्स पर। 220 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 60 किलोमीटर पर हावर की चाल से चल रही है। वह उस आदमी को कितनी सेकंड में पार करेगी जो 6 किलोमीटर पर घंटा की चाल से उस दिशा से उल्टी दिशा में भाग रहा है जिसमें रेलगाड़ी जा रही है। <clears throat> देखो यहाँ पर है एक रेलगाड़ी, मान लेते हैं ये इस डायरेक्शन में जा रही है और जो इसकी लंबाई है वो है 220 मीटर और इसकी स्पीड कितनी है 60 किलोमीटर पर हावर। अब यहाँ पर कोई एक व्यक्ति है, ये एक व्यक्ति हो जाएगा और ये क्या कर रहा है, इसकी चाल जो है वो 6 किलोमीटर पर हावर है और ये क्या कर रहा है, जो ट्रेन आ रही है उसकी दिशा से उल्टी दिशा में भाग रहा है, यानी कि इस दिशा में ये भाग रहा है। इन दोनों की डायरेक्शन उल्टी हो जाएगी। तो यहाँ पर कंसेप्ट लगेगा रिलेटिव स्पीड का। डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड मल्टीप्लाई में टाइम, लेकिन यहाँ पर सिर्फ स्पीड नहीं है, ये है रिलेटिव स्पीड। जब दो स्पीड आपको दे रखी हो, दो रेलगाड़ी हो या कोई व्यक्ति हो, तो वहाँ पर रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट लगता है। डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, डिस्टेंस यहाँ पर सिर्फ ट्रेन की काउंट होगी क्योंकि व्यक्ति की कोई भी डिस्टेंस नहीं होती, सिर्फ इसकी हाइट होती है। तो डिस्टेंस यहाँ पर हो जाएगी 220 मीटर। अगर दो ट्रेन होती तो दोनों की डिस्टेंस को ऐड कर लेते हैं। रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, इसका कंसेप्ट होता है अगर सेम डायरेक्शन में हो तो हम माइनस करते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में हो तो हम स्पीड को ऐड करते हैं। तो 220 सॉरी 60 और 6 कितना हो जाएगा छियासठ, छियासठ किलोमीटर पर हावर। इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर पर सेकंड में, क्योंकि ये मीटर में है, टाइम हमसे सेकंड में पूछा है, तो इसको भी कन्वर्ट कर लेते हैं। ज़्यादा से कम पर जाना है तो कम ऊपर और नीचे ज़्यादा, मल्टीप्लाई में टाइम निकालना है। 22 से कैंसिल करेंगे बाईस दिया छियासठ, पाँच से कैंसिल करेंगे पाँच गुणा दो दस, तीन से कैंसिल करेंगे तीन छः के अठारह, तो टाइम हो जाएगा छः गुणा दो यानी कि बारह सेकेंड, ऑप्शन ए। अब चलते हैं फोर्टी सेवन पर। एक वर्गाकार मैदान का परिमाप सोलह रूट दो सेंटीमीटर है, इसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी। एक स्क्वायर हमें दे रखा है, स्क्वायर क्या होता है जिसकी चारों साइड बराबर हो, तो इसका परिमाप कितना हो जाएगा फोर ए, ये बराबर दे रखा है सोलह रूट दो के, तो यहाँ से साइड कितनी हो जाएगी चार रूट दो, तो इसका विकर्ण कितना होता है, इसका डायगोनल होता है रूट टू ए, तो रूट टू ए कितना है, साइड अभी निकाली थी फोर रूट टू, यानी कि चार गुणा दो आठ, ये क्या सेंटीमीटर, तो आठ सेंटीमीटर ऑप्शन सी। तो यही क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे। अगर किसी क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम रहती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।